Hello everyone, welcome to our channel Discovery collaboration with YCL YouTube channel. बच्चों, इस चैनल में हम आपको JEE और NEET का कंटेंट प्रोवाइड करवाएंगे। कुछ नहीं करना है बच्चों, सिंपली तुमको इस चैनल पे जाके बेल आइकन, बेल आइकन पे क्लिक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि हम आपके टच में रहे। Myself Dharmendra, BTech IIT Delhi, 4 year experience as a chemistry faculty. ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं और अगला टॉपिक करते हैं अपन। टॉपिक का नाम है क्लास इलेवेंथ का अपना टॉपिक, क्लास ट्वेल्थ का एक टॉपिक चल रहा था, टॉपिक का नाम है सॉल्यूशन। ठीक है बच्चों, सॉल्यूशन चैप्टर चल रहा था। देखो एक बार, है ना, कौन सा सॉल्यूशन, लिक्विड्स। फर्स्ट लेक्चर में हमने बनाया एक, फर्स्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा, basic molarity, molality, concentration terms वगैरह पढ़ा और फिर हमने सॉल्यूशन के बारे में बेसिक टर्म्स वगैरह देखी। बट इस लेक्चर में हम क्या करेंगे बच्चों, इस लेक्चर में अपना फोकस रहेगा जो आने वाले अपकमिंग टॉपिक्स है। कौन से कौन से टॉपिक्स हैं। फर्स्ट टॉपिक है इसका हेनरी लॉ, फिर हम देखेंगे राउल्ट्स लॉ, राउल्ट्स लॉ, फिर अपन पढ़ेंगे राउल्ट्स लॉ के ऊपर आइडियल नॉन आइडियल सॉल्यूशन के सब टॉपिक्स है राउल्ट्स लॉ के, ideal and non ideal solution. तो ये अपने, फिर आता है अपना कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़। ठीक है बच्चों, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़। फिर आता है अपना want of factor, want of factor. तो ये अपने बच्चों क्या है, टॉपिक्स है जो पूरे चैप्टर में अपन को पढ़ना है। तो आज सिंपल सा छोटा सा टॉपिक है हेनरी लॉ, उससे स्टार्ट करेंगे। हेडिंग डाल दो बच्चों हेनरी लॉ, और हेनरी लॉ में क्या होता है वो देखते हैं और समझते हैं। तो Henry's law, Henry law किसके ऊपर बेस्ड है? देखो सिंपली अभी तक हम देखते हैं कि जो सॉलिड होता है, सॉलिड जैसे एग्जांपल NaCl, वो वाटर में घुल जाता है। ठीक है बच्चों, वैसे ही तुम्हारा तुम नोटिस करोगे सॉलिड तुम्हारा केरोसिन वगैरह में घुलता नहीं है। क्यों? Like dissolve like, like dissolve like, मतलब पोलर सॉल्वेंट जो होता है बच्चों वो आयनिक सॉल्यूट को डिसॉल्व कर देता है, जो नॉन पोलर होता है वो आयनिक को डिसॉल्व नहीं कर पाता है। तो अगर कोई मेरे को पूछे NaCl जैसे ही तुमने वाटर में डाल दिया तो डिसॉल्व हो जाएगा, क्योंकि सर पोलर सॉल्वेंट है। और NaCl को जैसे ही तुमने बेंजीन में डाल दिया, बेंजीन एज ए लिक्विड होता है, तो उसमें वाटर NaCl dissolve नहीं होगा। वैसे ही CCl4 को तुमने अगर बच्चों बेंजीन में डाल दिया समझना, जैसे सी सी एल फोर को तुमने बेंजीन में डाल दिया तो क्या हो जाएगा बच्चों, डिजॉल्व हो जाएगा, क्योंकि C C L four non polar है और बेंजीन भी तुम्हारा नॉन पोलर है। तो like dissolve like means non polar को नॉन पोलर डिजॉल्व करता है। तो अगर तुम सेकंड पॉइंट देखोगे, जैसे सी सी एल फोर को अगर वाटर में डिजॉल्व करूंगा तो वहां पर डिजॉल्व नहीं होगा, because water is polar solvent. अब बात करते हैं हेनरी लॉ किसके ऊपर बेस्ड है। हेनरी लॉ सॉलिड को लिक्विड में डिजॉल्व नहीं कर रहे हैं, हेनरी लॉ बेस्ड ऑन हमारा जो गैसियस है, गैसियस सब्सटेंस या gas dissolve in, dissolve in liquid. Gas liquid में कैसे डिजॉल्व होती है और कैसे तुम्हारा कौन से कौन से पैरामीटर है जिसके ऊपर डिपेंड करती है। तो हेनरी लॉ क्या है, तो गैस का डिजोल्यूशन देख रहे हैं अपन इन लिक्विड। तो ढंग से देखना समझना। तो डेफिनेशन क्या है, थोड़ा सा पॉइंट मैं बता रहा हूँ, डेफिनेशन कुछ नहीं है। At constant temperature, at constant temperature, at constant temperature, समझना पॉइंट एट कांस्टेंट, इस डेफिनेशन को लिख के फिर एक्सप्लेन भी करूंगा, समझाऊंगा अभी। At constant temperature the amount of dissolution, the amount of dissolution of gas directly proportion to, directly proportion to partial pressure of gas. इसको मैं बोल रहा हूँ, the amount of, the amount of dissolution या डिसॉल्व्ड गैस, इस अमाउंट ऑफ डिसॉल्व गैस के ब्रैकेट में लिख रहा हूं mole fraction of gas, mole fraction of gas, जो भी गैस का पोर्शन होगा, the amount of dissolution of gas is directly proportional to, directly proportional to partial pressure of gas, partial pressure of the gas. अब ये क्या चीज़ है partial pressure of the gas, उस पॉइंट को समझो। तो आप क्या कहना चाह रहे हो कि सर जो अमाउंट ऑफ डिजोल्व, जैसे ये मान लिया मोल फ्रैक्शन ऑफ डिजोल्व, जब गैस का मोल फ्रैक्शन जो कि डिजोल्व है directly proportion to partial pressure of the gas, इसी को बोलते हैं हेनरी लॉ। और जब ये प्रपोर्शन साइन हटेगा तो के एच आ जाएगा, और के एच को बोलते हैं हेनरी लॉ कांस्टेंट। बच्चों क्या बोलते हैं बच्चों के एच को, हेनरी लॉ कांस्टेंट। कैसे काम करता है इसको समझाता हूँ, देखो प्रैक्टिकली थोड़ा समझाता हूँ, फिर वापस यहाँ आते हैं अपन। देखना अभी ढंग से, हेनरी लॉ चल रहा है अपना, इसको ढंग से देखो, पॉइंट को समझो। जैसे मैंने एक बीकर ले लिया, इसके अंदर मान लो ये वाटर है, ठीक है बच्चों, ये वाटर है, इसके ऊपर मैंने एक पिस्टन रख ली। पिस्टन कौन सी? Movable piston. Piston frictionless piston move कर सकती है। और इसके अंदर मैंने, जैसे मैंने मान लिया यहाँ पर गैस के कुछ गैस इन्वॉल्व है, गैस के पार्टिकल है, तुम नोटिस करोगे गैस के पार्टिकल वाटर की जो सरफेस है इस पर प्रेशर अप्लाई करेगी, इसी को बोलते हैं पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस। अब जैसे ही मैं, अब मैं क्या कर रहा हूँ, तो तुम नोटिस करोगे जैसे कोई भी गैस है, जैसे O2 तुम्हारा डिजॉल्व होता है वाटर के अंदर थोड़ा सा, इसके लिए थोड़ा सा डिजॉल्व, इसी की वजह से मरीन लाइफ वगैरह जिंदा जीवित रहती है, जिंदा रहते हैं, मतलब चलती रहती है मरीन लाइफ अपने वाटर के अंदर जो भी है, एनिमल्स वगैरह प्लांट्स वगैरह अपना लिविंग मतलब जिंदा रहते हैं। तो अब सुन, काम की बात सुनो, मैं जो कहना चाह रहा हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ सिंपली कि तुमको कि जो अभी ये जो गैस है, ये वाटर की जो सरफेस है इसके ऊपर प्रेशर अप्लाई करती रहती है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं इसके ऊपर वजन रखना, वेट रखना स्टार्ट कर रहा हूँ, डब्ल्यू वन, फिर डब्ल्यू टू, वेट बढ़ाना स्टार्ट कर रहा हूँ, फिर डब्ल्यू थ्री। तो तुम नोटिस करोगे जैसे जैसे मैं वेट रखूँगा तो देखो होगा क्या, मान लो मैं तीनों वेट रखा ऐसे, ये पानी एज it is है। मैं फिर ये बताना चाह रहा हूँ कि कुछ गैस हैं जैसे O two, C O two water में डिजोल्व होती है कम, लेस अमाउंट में, और जैसे ही एच सी एल है, अमोनिया गैस है, ये हाईली सॉल्युबल गैस है, तो ये गैस की नेचर है, गैस के ऊपर डिपेंड करती है। बट अब सुनना काम की बात, बट मैं क्या कर रहा हूँ अब यहाँ पर जो पिस्टन थी ना अपनी, पिस्टन के ऊपर जैसे ही मैंने वजन रखना स्टार्ट किया तो पिस्टन क्या हो जाएगा बच्चों, जैसे ही वजन रखना स्टार्ट किया पिस्टन हो जाएगी और नीचे आ जाएगी, हमारी पिस्टन नीचे आ जाएगी, यहाँ पर पिस्टन नीचे आ जाएगी। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ सर सिंपली बच्चों, इसका मतलब हुआ कि वाटर मॉलिक्यूल और नज़दीक आ गए, या ये कह सकते हैं वाटर मॉलिक्यूल ने और ज़्यादा प्रेशर बढ़ा दिया, और जितना ज़्यादा प्रेशर बढ़ेगा, पहले क्या होता है शुरुआत में मान लो कुछ अमाउंट में गैस डिजॉल्व है कुछ प्रेशर की वजह से, जैसे ही प्रेशर बढ़ा, प्रेशर कैसे बढ़ा, जब तुमने यहाँ पर W one, W two, W three weight रखना स्टार्ट किया पिस्टन के ऊपर, जैसे ही पिस्टन के ऊपर वेट रखोगे प्रेशर बढ़ेगा, तो क्या होगा, जो गैस है उनका डिजोल्यूशन बढ़ेगा, किसमें, तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा गैस का पोर्शन इसमें वाटर में डिजोल्व होने लग जाएगा, लिक्विड में डिजोल्व होने लग जाएगा। तो इसका मतलब यही तो हुआ, जितना ज़्यादा पार्शियल प्रेशर बढ़ाओगे, यही तो है, जैसे जैसे ऊपर से वजन रखोगे तो गैस प्रेशर बढ़ाएगी इस वाटर सरफेस पे, जैसे जैसे वाटर, देखो इधर वाटर सरफेस पे प्रेशर बढ़ाएगी, वाटर सरफेस है, गैस के मॉलिक्यूल क्या करेंगे, प्रेशर बढ़ाएँगे। जैसे जैसे पार्शियल प्रेशर बढ़ेगा, ये एक्स ऑफ गैस क्या है, डिजोल्यूशन मोल या dissolution mole fraction, dissolved mole fraction. तो जितना पहले डिजोल्व बहुत कम पोर्शन हो रहा होगा, जैसे ही प्रेशर बढ़ेगा तो और ज़्यादा डिजोल्व होने लग जाएगा किसका, गैस के पार्टिकल। तो गैस के पार्टिकल बोलो या इस, तो इसका मीनिंग समझ में आ गया बच्चों। सिंपली जैसे जैसे पार्शियल प्रेशर बढ़ेगा डिजोल्यूशन बढ़ेगा। तो इसके ऊपर एक ग्राफ भी देख लो, छोटा सा, छोटा सा ग्राफ देखो, तुम्हारा एनसीईआरटी में भी है ये। तो लिखा हुआ है मोल फ्रैक्शन ऑफ HCl और यहाँ पर है partial pressure of gas, partial pressure of gas. तो बच्चों इधर देखो पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस को P लिख रहा हूँ, मोल फ्रैक्शन ऑफ HCl को मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस या HCl लिख रहा हूँ। तो जैसे मैंने पार्शियल प्रेशर 500 रखा तो उस टाइम डिजोल्यूशन कितना डिजोल्व हुआ, 1.010 मोल फ्रैक्शन। जैसे मैंने पार्शियल प्रेशर को डबल किया, 1000 किया, 500 बार से 1000 बार किया, कैसे करूंगा, वजन रख के। पार्शियल प्रेशर किस पे देखना है, वाटर सरफेस पे गैस का जो प्रेशर है उसी को बोलते हैं पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस। तो जैसे ही पहले देखा तुमने जब 500 बार था तो इसका mole fraction dissolution, mole of fraction, mole fraction of HCl dissolve in water, dissolved in water, water में कितना डिजोल्व है, तो पार्शियल प्रेशर 500 था तो 0.01 डिजोल्व था। जैसे ही पार्शियल प्रेशर डबल किया तो तुम्हारा डिजोल्यूशन भी तुम्हारा डबल हो गया HCl का। तो तुम यहाँ नोटिस करोगे ये स्ट्रेट लाइन कर्व आता है, स्ट्रेट लाइन कर्व या ऐसे कह सकता हूँ ये प्रैक्टिकली ये तो डिजोल्यूशन मोल ऑफ, तो dissolution gas, dissolve gas in liquid directly proportional to partial pressure of gas applied on water surface. तो यहां से तुम्हारा फाइनली फॉर्मूला बनता है के एच, और वेयर के एच इज, तो मैं ये पॉइंट लिख लेता हूं वेयर, देखो बच्चों यहां पर पी क्या है, partial pressure of, of the gas या गैसियस मॉलिक्यूल, जहां पर ये एक्स ऑफ गैस क्या है, dissolved, dissolved gas, dissolve mole fraction of, mole fraction of dissolved gaseous molecule या गैसियस पार्टिकल, ठीक है। और के एच क्या है, where K H is Henry constant या Henry law constant, Henry law constant. तो हेनरी लॉ कांस्टेंट हर एक गैस के लिए अलग-अलग होता है, ठीक है बच्चों। तो मैं यही कहना चाह रहा हूँ, सिंपली इसका एप्लीकेशन देखो, जैसे कोल्ड ड्रिंक की बोतल है, कोल्ड ड्रिंक की बोतल में अगर सी ओ टू ऐसे नॉर्मली डालोगे डिजोल्व नहीं होगी। कोल्ड ड्रिंक की बोतल में जो सी ओ टू डिजोल्व करते हैं वो हाई प्रेशर के साथ, तो जैसे जैसे प्रेशर बढ़ाओगे तुम्हारा डिजोल्यूशन ऑफ गैस बढ़ेगा इन लिक्विड, इसी को बोलते हैं हेनरी लॉ। समझ में आ गया बच्चों? तो जैसे ही कोल्ड ड्रिंक का ढक्कन खोलते हो तुम्हारी गैस बाहर निकलती है, क्यों? प्रेशर कम होगा, प्रेशर बढ़ेगा डिजोल्यूशन बढ़ेगा, प्रेशर कम होगा डिजोल्यूशन कम होगा, सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है बच्चों। ये हेनरी लॉ है, इसके ऊपर एक क्वेश्चन कर लेते हैं, तुमको आइडिया लग जाएगा अप्लाई कैसे हो रहा है। देखो एक क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है।
देखो एक बार, चलो लिखो एक बार क्वेश्चन, क्वेश्चन देखो एक बार। आ, जैसे अगर मैं बोलूँ तुमको कि nitrogen gas, nitrogen gas at 293 kelvin, देखो 293 टेम्परेचर फिक्स कर दिया, nitrogen gas 293 kelvin dissolve, nitrogen gas 293 kelvin dissolve in, dissolved in water. अब सुना गिवन अमाउंट क्या है, गिवन चीजें क्या है, गिवन, इसमें गिवन क्या है देखो, गिवन है यहाँ पर first K H of nitrogen N two gas, K H of nitrogen कितना है तुम्हारा, गिवन है K H of nitrogen 76.48 बार। हर एक गैस का फिक्स होता है तो नाइट्रोजन के लिए है, गिवन है 76 पॉइंट। और क्या गिवन है इसमें, तो कैलकुलेट क्या करना, if, if partial pressure of, if partial pressure of N two gas on the water surface, water surface is 2 bar, तो तुमने क्या ले लिया, partial pressure by water surface कितना हो गया, P equal to 2 bar हो गया बच्चों, समझना। Then calculate the mole fraction of, then calculate the dissolve mole fraction of N two gas, then calculate the dissolved mole fraction of nitrogen gas. Point question को समझो, हर एक के एच मतलब हेनरी कांस्टेंट, अपने पास फॉर्मूला क्या है देखो अब ढंग से, फॉर्मूला है अपने पास sir simply P equal to K H into X of gas या एक्स ऑफ एन टू, यही तो बताना है डिजोल्व कितना हो रहा है। तो अपने पास X of N two equal to P divide by K H. What is P? P आ गया सर अपने पास 2 बार, और के एच कितना है 76 पॉइंट, यहाँ पर 76.48 की जगह इसमें 76 ही ले लो, तो कैलकुलेशन इजी हो जाएगी। 76 ले लिया तो यहाँ पर आंसर आ गया तुम्हारा one upon three eight, one by thirty eight. Simply इसको पॉइंट्स में कैलकुलेट करेंगे तो सिंपली 10 की power minus two one two तुम्हारा आ जाएगा टू पॉइंट समथिंग, ये लगभग जीरो पॉइंट जीरो टू तुम्हारा आंसर आ जाएगा। ये क्या है बच्चों, मोल फ्रैक्शन ऑफ लगभग 20%, ये आ गया मोल फ्रैक्शन ऑफ N two gas. तो नाइट्रोजन गैस कितनी डिजोल्व है लिक्विड के अंदर, वो डिपेंड एक्चुअली किस पे करता है, इसके ऊपर। किसी भी गैस के लिए के एच तो फिक्स रहता है। अब अगर मैं पार्शियल प्रेशर बढ़ा दूं दो बार से पाँच, फाइव बार, तो फाइव बार बढ़ेगा तो जितना भी तुम्हारा पर्टिकुलर था उसका फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है ना। तो दो से फाइव आ गया ना, उसको मतलब फाइव बाई टू मतलब टू पॉइंट फाइव टाइम हो जाएगा। मतलब इसका जो भी है आंसर लगभग टू पॉइंट फाइव टाइम कर लेना। जैसे इधर देखो एक और क्वेश्चन देखो, इसी क्वेश्चन को थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं यार। तो मैं जो कहना चाह रहा हूँ इसको एज ए टेबल समझते हैं। देखो देखना बच्चों, टेबल से तुम ग्राफ भी बना सकते हो। अगर मैंने वही नाइट्रोजन ले लिया एट 293 केल्विन, क्वेश्चन को बनाओ, खुद से ट्राई करो। देखो इसमें के एच गिवन है नाइट्रोजन के लिए, के एच है seventy six point four eight bar, ये फिक्स होता है किसी भी गैस के लिए, लिस्ट दी हुई है। अब सुनो, अगर मैं बोलूँ यहाँ पर तुम्हारा पार्शियल प्रेशर, यहाँ पर है पी है पार्शियल प्रेशर, और यहाँ मैं पूछा नाइट्रोजन का मोल फ्रैक्शन कितना होगा, देखना ढंग से। तो अगर मैं पार्शियल प्रेशर वन रखूँ, फिर टू रखूँ, फिर थ्री रखूँ, फिर फोर रखूँ, फिर फाइव रखूँ, तो तुम नोटिस करोगे बच्चों, नोटिस क्या करोगे, यहाँ पर मोल फ्रैक्शन कैसे चेंज होगा। देखो फॉर्मूला क्या है, P equal to K H into K H into mole fraction of gas, ठीक है। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस निकालना है तो X of N two nitrogen gas P divide by K H. तुम नोटिस करोगे P divide by K H यहाँ आएगा one upon seven six four eight या two upon seven six four eight bar, बार से बार कैंसिल, नंबर आ जाएगा two upon three upon seven six four eight. तो ऐसे ऐसे तुम करोगे तो तुम नोटिस करोगे यहाँ पर कि सर जैसे जैसे प्रेशर बढ़ा रहा हूँ मैं, वैसे वैसे मेरा डिजोल्यूशन एक्स टू क्या है, dissolve mole in liquid, dissolve mole in liquid भी बढ़ता रहता है। पता चला बच्चों? तो सिंपली ये चीज़ ध्यान रखना, ये चीज़ें कांस्टेंट टेम्परेचर पर होनी चाहिए। अगर टेम्परेचर वेरी कर गया तो तुम नोटिस करोगे टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो डिजोल्यूशन या सॉल्युबिलिटी घटती है। सिंपल सी चीज़ है ये, ठीक है बच्चों। ये तुम्हारा है हेनरी कांस्टेंट। अब सुनो, इसके फर्दर क्वेश्चंस भी करेंगे और अपकमिंग लेक्चर में। अभी सिंपली कॉन्सेप्ट समझा है, एक दो क्वेश्चन किए हैं। अब देखो एक और छोटा सा कॉन्सेप्ट थोड़ा स्टार्ट कर देते हैं। छोटा कॉन्सेप्ट नहीं, इसमें से बहुत बड़े बड़े क्वेश्चंस आते हैं JEE NEET में। इसमें से इजी कॉन्सेप्ट है, बट इसको समझने के लिए तुमको क्या करना है, तो Raoult's law, Raoult's law point को समझो यार।
राउल्स लॉ। जैसे हेनरी लॉ पढ़ा, हेनरी लॉ क्या बताता है कि सर जो भी गैस है वो वाटर में डिजोल्व कैसे होती है या पार्शियल प्रेशर के ऊपर कैसे डिपेंड करता है। पार्शियल प्रेशर प्रेशर जैसे ही बढ़ाते हैं डिजोल्यूशन बढ़ता है। बट हेनरी लॉ थोड़ा डिफरेंट है। तो हेनरी लॉ को समझने के लिए छोटी सी एक चीज़ समझनी पड़ेगी, वो है वेपर प्रेशर। हो सकता है हेनरी लॉ को अगले दो तीन लेक्चर अपन कंटिन्यू रखें। Vapour pressure, what is vapour pressure, पहले ये समझो ताकि हेनरी लॉ वहाँ से और चीज़ें easy. What is vapour pressure, नाम से पता चल रहा है वेपर का जो प्रेशर है। कोई भी गैस है, जैसे गैस का सिलेंडर है, उसके ऊपर तुम थंब रख के देखोगे तुम अप करेगा वो, अगर लीक है तो। इसका मतलब गैस प्रेशर अप्लाई करती है। तो इसका मतलब तुम नोटिस करोगे वेपर प्रेशर को टेक्निकली लैंग्वेज में देखा जाए, नॉर्मल लैंग्वेज में सिंपली वेपर द्वारा अप्लाइड प्रेशर है, applied pressure by the vapour called vapour pressure. और टेक्निकली समझो एक बार इसको सिंपली बच्चों, एक ले लो बीकर के अंदर वाटर है, मान लो एच टू ओ समझने के लिए, और बीकर को कर दो क्लोज, क्लोज चैम्बर है, ठीक है। अब क्या करोगे, थोड़ा सा तुम टेम्परेचर दे दो, मान लो एक फिक्स टेम्परेचर है, कांस्टेंट टेम्परेचर, टेम्परेचर होना चाहिए फिक्स। तो जैसे ही कुछ टाइम बाद तुम नोटिस करोगे यहाँ पर वेपर बनना स्टार्ट होगी सर, तो वेपर बनना स्टार्ट हो गई। और वेपर क्या करेगी, अब वेसल की सरफेस पे इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगी। और जैसे ही इकट्ठा, मतलब यहाँ पर पहले तो तुम्हारा देखो इवेपोरेशन होगा, फिर होगा कंडेंसेशन। कंडेंसेशन कैसे होता है, जब वेपर एक दूसरे में कंबाइन होती है तो वाटर मॉलिक्यूल या बूंदें बनने लगती है, ड्रॉपलेट्स, तो वाटर ड्रॉपलेट्स यहाँ नीचे गिरने लगी अब। तो तुम नोटिस करोगे वेपर भी बन रही है और ऊपर से ड्रॉपलेट्स भी गिर रही है, मतलब वापस। तो ये प्रोसेस चलता रहेगा। कब तक चलेगा सर ये? ये तब तक चलेगा जब तक इक्विलिब्रियम नहीं आ जाता। देखो इधर सुनो, जब तक चलेगा तब तक ये प्रोसेस स्टार्ट है। देखो इधर शुरुआत में क्या होगा sir, H two O liquid से एच टू ओ गैस मतलब वेपर फॉर्म होगी। फिर थोड़े टाइम बाद गैसियस मॉलिक्यूल एक दूसरे में कंबाइन होके वाटर वापस वाटर मॉलिक्यूल बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो ये प्रोसेस चलता रहेगा और एक टाइम ऐसा आएगा जब वेपर बनने की रेट, रेट मतलब स्पीड, जितना स्पीड से वेपर बन रहा है उतने स्पीड से वाटर बन रहा है, इसी को बोलते हैं इक्विलिब्रियम। मैं लिख रहा हूँ रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन और रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन। जब तुम्हारा रेट ऑफ फॉरवर्ड या स्पीड फॉरवर्ड रिएक्शन की जो रेट है वो बैकवर्ड रिएक्शन के बराबर हो जाती है, उसी पॉइंट को बोलते हैं बच्चों हम इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम पॉइंट समझ में आया? तो बस यही पॉइंट बताना था मेरे को। वैसे तो वेपर प्रेशर का नॉर्मल डेफिनेशन तो वेपर द्वारा applied pressure, but technical definition क्या है? एट इक्विलिब्रियम। टेक्निकल डेफिनेशन क्या है? At equilibrium applied pressure by the vapour. At equilibrium, ये थोड़ी सी टेक्निकल डेफिनेशन है। At equilibrium applied, applied pressure by the vapour, by the vapour called vapour pressure. समझ में आया बच्चों? तो वेपर प्रेशर जब डायनेमिक इक्विलिब्रियम या डिक्विलिब्रियम सेट हो जाएगा उस टाइम क्या है, गैसियस मॉलिक्यूल या वेपर के मॉलिक्यूल रहेंगे, वो क्या करेंगे, वाटर की सरफेस पे जो ना प्रेशर अप्लाई करते रहेंगे और जो प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं उसी को बोलते हैं वेपर प्रेशर। समझ में आया? हर एक लिक्विड का अपना एक फिक्स वेपर प्रेशर है जिसको अपन लिखते हैं, जैसे प्योर वाटर है तो इसका प्योर वाटर का P naught H two O, P naught, जैसे अगर अल्कोहल है तो P naught C H three O H methanol. हर एक लिक्विड का या प्योर लिक्विड का वेपर प्रेशर फिक्स होता है और वेपर प्रेशर क्या है तुमको पता ही है, इक्विलिब्रियम पे मामला जो इक्विलिब्रियम जब सेट होता है तो उस टाइम जो वेपर द्वारा applied pressure called vapour pressure. अब थोड़ा सा राउल्स ने क्या कहा, अब राउल्स को समझो यार। राउल्स ने, राउल्स लॉ, राउल्स ने सिंपली क्या किया, दो चैम्बर लिए, दो चैम्बर लिए। आज मैं राउल्स का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूँगा, फिर नेक्स्ट लेक्चर में राउल्स को अपन कंप्लीट करेंगे। तो देखना सिंपली राउल्स ने बोला कि एक बीकर ले लिया, अभी तक तो हम क्या कर रहे थे, प्योर लिक्विड का वेपर प्रेशर मेजर कर रहे थे। राउल्स ने कुछ नहीं किया, सिंपली मिक्सर का कैल-, क्या कैलकुलेट, कैलकुलेट किया, calculate the vapour pressure of, calculate the total vapour pressure of, total vapour pressure of mixture या सॉल्यूशन। पॉइंट को समझो, अभी तक वेपर प्रेशर के थ्रू हम क्या पता करते हैं, सिंपली एक प्योर जैसे अल्कोहल है या प्योर वाटर है उसका वेपर प्रेशर पता कर सकते हैं अपन टेक्निकली। और जब मिक्स करते हैं, कब, जब अल्कोहल को मिक्स किया किसके साथ, वाटर के साथ, तो जो मिक्सर बना उसका वेपर प्रेशर कितना होगा ये कौन बताता है, राउल्स। तो ये थोड़ा बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। एक्चुअली ये अप्लाई किस पे होता है, तो दोनों के दोनों क्या है, alcohol and water both are volatile, volatile substance या वोलेटाइल सब्सटेंस या वोलेटाइल लिक्विड। तुम्हारे लिक्विड या दोनों सॉल्यूट या दोनों कंपोनेंट क्या होने चाहिए, वोलेटाइल। वोलेटाइल मीन्स जो इजीली वेपर बना सके। ऐसा नहीं कि एक तुमने ऑयल ले लिया और एक वाटर ले लिया, ऑयल को वेपर बनाने में बहुत टाइम लग जाएगा। सिंपली नॉर्मल ऐसी लिक्विड लेने हैं जो जिनका मिक्सर लेके अपन टोटल वेपर प्रेशर कैलकुलेट कर सकें, वो ही है तुम्हारा राउल्स लॉ। इसको अपन क्या करेंगे बच्चों, ये सिंपली बेसिक बताया है, कल फॉर्मूला वगैरह डेरिवेशन और क्वेश्चंस वगैरह कल करेंगे। Okay, bye, सी यू।